हरर महादेव दर्श को जै महाकाल आज के इस वीडियो में जो हम आपको उपाय बताने जा रहे हैं वो आपको सनीवार के दिन करने हैं सनीवार के उपाय इतने प्रभावसाली हैं कि आपके घर में जो भी कष्ट है तकलीफ हैं चाहिए वो नौकरी की समस्या हो रोजगार की समस्या हो पैसों की बहुत जादा तंगी है आपके घर में कलेश बहुत रहता है तो यह उपाय आप सटर डे को जरूर कीजिए उपाय बहुत जादा लाबकारी है तो पहला उपाय सनीवार के दिन आपको सबसे पहले सुभा के समय जो पत्ते होते हैं पीपल के विल्कुल साफ रत रहों कटे फटे ना हो ग्यारे पत्तों की माला बनाए और उसको माला को सनी मंदर में आप चड़ा दें आपको जो माला है ग्य पत्तों की माला बनाए और सनी भगवान पर चड़ा दें दूसरे आपको क्या करना है कि पीपल की पत्तों की माला बनाए तो ओम श्रीम हीम शंशने चिराय नमा का 21 आप जाब करें ऐसा करने से सनी देव की क्रपा से आपके जो कोट कचैरी की समस्या होती है वो सब समापत ह हो जाते हैं कि विजूल में मुकदमें लग जाते हैं कभी या बहुत टाइम से परिसान मुकदमों की वजह से तो सब समापत हो जाते हैं सनी वार के दिन आपको क्या करना है कि साथ वार पीपल के पेड़ में से कच्छे सूत का दागा लपेटना जो कच्छा सूत आता है उ साथ वार लपेटना है तो परिक्रमा करनी है परिक्रमा जो आपकरें तो उस समय सनी देव का नाम ह्यादीव ले संई देव पलतेमदा आपके तरक्टे सूते करें जारूब लप już काले तिल लोहे की कील को जरूर चड़ाएं ऐसा करने से आपके घर में जो कलेश है जो लड़ाई जगड़े जादा होते हैं चाहे हो पती पतनी में हो बच्चों में हो पड़वार में जगड़े होते हैं वो सब सांत हो जाते हैं और खुशाली आती है और सनी वार के दिन कि नौक्री नहीं लग रही है तो नौक्री के लिए आपको ओम संसराय का 21 वार जाब करते हैं तेल चड़ाते समय आपको करना है तो यह कुछ उपाए हैं आपकी जो भी समस्या हो उसे साबसे आप इन उपाए को कीजिए देखिए आपकी वह समस्या जरूर समाप्त हो कि यह कि वह सबस्टी करना है नहींए तो यह गयना जरूर समोई देल खूर तोर सम चाह करना है यह जो हम लगगराभगर जात काईए लैंटर समुद करना हैं जरूर जाहरते लिए एलुदायोग